हेलो गाइज, वेल्कम तो मैं चैनल एक्स अलफा, इन दिस टिटोरियल, वी विल सी HTML टेक्स फार्मेटिंग टेक्स हम देखेंगे कि पैरग्राफ का टेक्स कैसे काम करता है और हम एक पैरग्राफ को कैसे लिख सकते हैं, इसी टेक्स को हमने बोल्ट करना हो तो हम कैसे लिख स करते हैं, ठीक है, तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, अधिटर ओपन कर लिया है, यहां के हम दुबारा से, अब HTML का टेक्स लिखेंगे, टाइटिल के अदर में लिख देता हूँ, HTML, text, formating हम लोग पढ़ने लगे हैं, text, okay, body के अंदर मैं कुछ color दे देता हूँ, अगर आपने color देना हो, बीची color, यहां पे मैं इसको pink color ही दे देता हूँ, और इसको हम file को save करते हैं, और यह मेरी file, इसको मैं यहां से open करता हूँ, तो यह देखें, color हमारे पास आ चुका है, ठीक है, अब हम लोग इसके अंद के अंदर अपने tags को use करेंगे, अच्छा, सबसे पहला हम लोग headings के tag को देख लेते हैं, कि HTML के अंदर कितनी heading होती है, HTML के अंदर total six heading होती है, पहली heading मैंने use की है, welcome to x alpha, इसको मैं save करता हूँ, और यहां से refresh करते हैं, तो यह हमाई पहली heading हाँ ठीक है, अब इसी तरह से हम heading इंटूब का tag use करेंगे, यहां पे भी मैं welcome to HTML, अब इसका हम दो थोड़ा से syntax देखते हैं, पहली वाली heading हमारी बड़ी थी, h2 वाली heading हो हमारी पहली वाली से थोड़ी सी छोटी है, अगर मैं यहां पे page 3 वाली heading लिखोंगा, तो वो इन दोनों से छोटी हो जाएगी, ठीक है, html x part native, अब यह इन दोनों से छोटी हो जाएगी, तो इसी तरह से हमारे पास इसकी 6 heading होती है, हम उनको बारी बारी यहां पे, मैं आपको run करते भी दिखा लेता हूं, ओके, यहां पे मैं लिख लेता हूं, headings, और यहां पे हमारे पास 5th heading आजाएगी, इसकी, यहां पे भी मैं text लिख लेता हूं, और यहां पे मेरे पास heading 6 आजाएगी, heading 6 में भी मैं लिख लेता हूं, यहां पे हम, लिख लेते हैं, text लिख लेते हैं, अच्छा, अब इन सारी heading को हम वहां वे जाके देखते हैं, यह देख, पहले वाली heading हमारे पास बड़ी थी, दूसरी उसे चोटी, फिर इस तरह से sequence wise heading हमारे पास आगे, अब हम लोग इन heading को हटा देते हैं, अब मैं यहां पे एक, अगर paragraph रिखा हो तो उसका text हमारे, tag जो हमारे पास होता है, P का tag, ठीक है, paragraph के अंदर, अब मैं यहां से कोई random paragraph अगर उठाता हूँ, तो यह एक paragraph है, ठीक है, अब इस paragraph को हम close भी करेंगे, अब यहां पे जाके मैं देखता हूं, यह देखें, यह मेरे पास paragraph आ गया, मैंने नीचे लिखा welcome to x alpha और नीचे मैंने एक paragraph लगा दिया, ठीक है, अब इसके नीचे अगर आप लोगोंने कोई और heading लगानी है, जो मैं इसके नीचे एक heading to का tag लगाता है, और यहां पे मैं लिख रहता हूं, अब नीचे में यहां से, अगर एक पहले वैसे simple हम लोग bold का tag यूज करें, bold का tag simple b होता है हमारे पास, bold का tag लिखा मैंने और यहां पर मैं लिख रहा हूं जी, x alpha और इसको मैंने कर दिया, close, अब यह देखिए, जिसको मैंने bold करना था, उसको मैंने यहां पर bold tag करके लगा दिया, ठीरे, अभी अगर मुझे for example इस paragraph में से किसी syntax को यह किसी paragraph को अगर bold करना हो, तो अगर मुझे यहां से इसको bold करना राइटिंग को तो मैं यहां पर simple इस तरह से करके भी लिखूँगा और इस idea तक अगर मुझे print करवाना है, मतलब अगर bold करवाना है तो यह देख है, राइटिंग से idea तक वह हमारे का text जो है, वह bold हो गया, अब हम लोग यहां पर नीचे आते हैं, यहां पर मैं एक यूज करूँ ब्रेक का, क्योंकि यह आपस में इनकी space नहीं आएगी अब अब मैं यहां पर italic यूज कर रहा हूं, ठीक है, चले, heading लिख लेते हैं, यहां पर हम लोग heading 3 मैंने लिखी, यहां पर मैंने लिखा how to italic to you, tax in HTML, और यहां पर मैंने इसको कर दिया, heading 3 को close कर दिया, ओके, अब यहां पर मैं इस अप्रबार को, use करता ही, प्लीज सब्सक्राइब इस चैनल और यहां पे मैंने इसको ग्लोज कर दिया अब मैं इसका जाकर वहां पर फ़र्मुट भी देखूंगा और यह हमारे पास टैक्स जो है वो टेडा हो गया टाइल को डिया ठीक हो गया और जहां पर मैंने स्पेस दिये थी यह देखें यह नी कि मैं यहां पे लिखता हूँ आँ अब टू अब लाइन आ टैक्स पिंग इस्टी में यू टेग होता है हमारे पास अंडर लाइन गाँ वेल्कम टू एक्स अलफा और यहां पे मैं उसको क्लोस कर दिया टैग को अब यह देखें यह टैक्स के नीचे लाइन लगे यह ठीक है तो इसका टैग हमारे पास होता है यू टैग होता है हमारे पास अब इस तरह से कि में किसी वेब uneven को देखा होगा कि जैसे लिखाता है इस इस आइटम इस नाट लिख लेते हैं अब यह स्ट्राइक टैग करेगा इसको यहां से इसने कट कर दिया ठीक है अब यहां पर अगर मैं एक टैग लगा दूँगा तो यह नीचे वारी जाइन के चला है यह अगर मुझे ज्यादा स्पे देनी है तो मैं इसी ब्रेक को कापी करके यहां पर मैं ज्यादा दफ़ा दे सकता हूं स्पेसिंग दे सकता हूं तो यह हमारे पास थी हैडिंग थी चीट है इसको मैं जूम अगर कर देता हूं यह हमारे पास हैडिंग थी हैडिंग के बाद मैंने एक परग्राफ के अंदर का यू टेग है और स्ट्राइप करना और तो इसे चीज़ को मतलब जैसे खटा होता है तो उसके लिए स्ट्राइक टैग यूज किया जाता जैसा कि यह आपको यहां पर भी नज़र आ रहा है अच्छा अगर मुझे यहां से आप मुझे अगर इसको आई को स्ट्राइक करना यहां पे syntax तक तो मैं यहां से इसको अपना tag use कर सकता हूँ और यह देखें यह text क्या लेगा हमारे पस strike हो है syntax तक through not required by the syntax ठीक है अब अगर किसी चीज़ को मुझे यहां से strike भी करवाना तो मैं अपने टेक्स को अपने tag को यहां को यहां को यूज करते हैं इसको मैं किया करवा सकता हूँ और यूज कर सकते हैं तो अब आप मुझे underline का बताएंगे comments में कि underline करने के लिए हम लोग क्या यूज करते हैं और paragraph को भी underline करके आप मुझे वितायें देएंगे, तैक्क्यू करवाचे नहीं करते हैं